मार्केट में एक तो घुसना बहुत मुश्किल होता है, दूसरा वहां पर प्रॉफिट बहुत कम होता है, और तीसरा तो आपको अपने business की, अपने ब्रांड की, अपने प्रोडक्ट की एक दो लाख रुपए भी किसी के लिए लो इन्वेस्टमेंट है और किसी के लिए हाई इन्वेस्टमेंट है। business में, इंडस्ट्री में किंग कौन बनता है? जिसके पास सबसे बड़ी। This video is powered by Metas Lifestyle, India's leading manufacturer of stainless steel, modular kitchen, bathroom vanity, wardrobes and steel interior. Franchisee showroom pan India. Hi friends, मैं हूं doctor Amit Maheshwari, business trainer, corporate trainer, motivational speaker and CEO Metas Overseas Limited. आप सभी का स्वागत करता हूं आज के इंफॉर्मेटिव वीडियो में। फ्रेंड्स, मेरे जीवन का उद्देश्य है कि भारत के हर घर से एक सफल बिजनेसमैन तैयार हो सके, इसीलिए मैं अपने business टाइम से कुछ समय आप लोगों के लिए निकालकर आपके लिए वैल्यूएबल वीडियोस बनाता हूं कि कैसे आप लाइफ में आगे बढ़ सकते हैं। आज जिस विषय पर हम बात करने वाले हैं वो है how to start business with no idea. अगर आपके पास business को लेकर कोई idea नहीं है तो कैसे आप डिसाइड करें कि आपको किस इंडस्ट्री में जाना चाहिए। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, रिसर्च एंड एक्सप्लोर करना है कि आपकी हॉबी क्या है, आपको किस तरह का काम पसंद आता है। बहुत सारे लोगों को कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री पसंद आती है, किसी को रेडीमेड गारमेंट, किसी को फूड इंडस्ट्री, अलग अलग लोगों का अलग अलग टेस्ट एंड प्रेफरेंस होता है। तो सबसे पहले अपनी हॉबी को आइडेंटिफाई करें। उसके बाद ये देखिए मार्केट का टेस्ट एंड प्रेफरेंस क्या है, कौन कौन सी ऐसी इंडस्ट्रीज़ हैं जिसमें लोगों का रुझान बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है और लोग उस तरह की इंडस्ट्री को प्राथमिकता दे रहे हैं। उसके बाद मार्केट में क्या ट्रेंड है। देखिए हर समय पर ना हर काम को करने का ट्रेंड बदल जाता है। जैसे अगर मैं रेस्टोरेंट इंडस्ट्री की बात करूं तो एक समय था जब लोग एक ऑफलाइन रेस्टोरेंट बनाकर काम करना पसंद करते थे। फिर दूसरा ट्रेंड आया जिसको हम क्लाउड किचन कह सकते हैं कि आपने कहीं बैकएंड में किचन बनाया हुआ है, आप जोमेटो, स्विगी और इस तरह के ऐप्स के साथ मिलकर काम करते हैं। उसके बाद डायरेक्ट डिलीवरी का सिस्टम आया। बहुत सारे लोगों ने ना एक ही इंडस्ट्री में अलग अलग तरीके को ईजाद किया। तो आप देखिए कि मार्केट का ट्रेंड क्या है, सेम उस इंडस्ट्री को करने के लिए कौन सा ट्रेंड चल रहा है। जैसे आप देखेंगे टैक्सी सर्विसेज में पहले टैक्सी स्टैंड हुआ करते थे और फिर वो कन्वर्ट किस में हो गए, ओला उबर से सर्विसेज देने की फैसिलिटीज़ में अपने आप को इन्होंने कन्वर्ट कर लिया। तो मार्केट ट्रेंड क्या है ये समझना बहुत ज़रूरी है। जब भी आप किसी इंडस्ट्री का चयन करें तो आप देखें लेवल ऑफ कॉम्पिटिशन क्या है। कई बार ये देखा गया है कि बहुत सारी इंडस्ट्री में इतना कंपटीशन होता है कि उसमें मार्केट में एक तो घुसना बहुत मुश्किल होता है, दूसरा वहाँ पर प्रॉफिट बहुत कम होता है, और तीसरा वहाँ पर ग्रोथ की जो संभावना है वो बहुत कम होती है। क्यों? क्योंकि कंपटीशन बड़ा अपार लेवल पर हो जाता है, एक्सट्रीम लेवल पर हो जाता है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट बात है लेवल ऑफ इन्वेस्टमेंट। आप जो business करना चाह रहे हैं ना, कई बार क्या होता है, मैं एक ऐसी इंडस्ट्री का चयन कर लेते हैं जो industry taste, preference and hobby के हिसाब से मुझे बहुत अच्छी लगती है, पर पता लगता है कि मेरी कैपेबिलिटी के अकॉर्डिंग उसमें इन्वेस्टमेंट बहुत ज़्यादा है। तो आपको ये भी देखना है कि आप किस लेवल ऑफ इन्वेस्टमेंट का business करना चाहते हैं। स्मॉल इन्वेस्टमेंट है, मीडियम इन्वेस्टमेंट है, हाई इन्वेस्टमेंट है, ये डिपेंड करता है कि आपके पास financial सपोर्ट या financial पावर या मनी बैकअप कितना है। फाइन, तो आप लेवल ऑफ इन्वेस्टमेंट भी चेक करें। और लेवल ऑफ इन्वेस्टमेंट के साथ ना एक बात और ज़रूरी भी होती है, कई इंडस्ट्री होती है कि आज आपने शुरू की, पाँच दिन, दस दिन, पंद्रह दिन, बीस दिन या महीने भर में वो शुरू हो जाएंगी। कुछ इंडस्ट्री ऐसी है जिनको शुरुआत करने में ही पाँच छः महीने का समय लगता है, और कई बिजनेसेस ऐसे हैं जिसको शुरू करने में ही कई साल का समय लगता है। जैसे आप अगर ऑनलाइन फूड डिलीवरी सर्विसेज शुरू करना चाहते हैं तो पंद्रह बीस दिन में आप काम शुरू कर सकते हैं, लेकिन आप सोचें कि मैं खुद का ऐप डेवलप करके, वेब डेवलप करके जोमैटो स्विगी की तरह मैं इस सर्विसेज को देना चाहता हूं, तो कई वर्षों का अनुभव और कई वर्षों का समय और बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट लगने वाली है। तो ये डिपेंड करता है कि आप किस लेवल ऑफ इन्वेस्टमेंट से business शुरू करना चाहते हैं। आप ये भी देखें कि उस तरह की इंडस्ट्री में रेशियो ऑफ प्रॉफिट क्या है। हर इंडस्ट्री में ना एक फिक्स परसेंटेज ऑफ प्रॉफिट होता है। बहुत सारी इंडस्ट्री में पाँच परसेंट, दस परसेंट, पंद्रह परसेंट, बीस परसेंट तक होता है। कई इंडस्ट्री में पचास से सौ परसेंट होता है। कई इंडस्ट्री में सौ, दो सौ, तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ परसेंट तक का भी मार्जिन होता है। अब आप सोच रहे होंगे ऐसी कौन-कौन सी इंडस्ट्री हैं, तो मैंने आपको कहा था आप एक्सप्लोर करें कि किस किस तरह की इंडस्ट्री हैं जहां पर हाई प्रॉफिट हो सकता है। जितनी भी इंडस्ट्री मेक टू ऑर्डर वाली होती है, मतलब जहां पर कस्टमर की रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग चीज़ों को बनाया जाता है, क्योंकि वहां पर कोई रेडी प्रोडक्ट नहीं है, तो वहां पर रेशियो ऑफ प्रॉफिट भी बहुत हाई होता है। Necessity, necessity based goods and services जो होती है ना, उसमें रेशियो ऑफ प्रॉफिट कम होता है, और लग्जरी बेस्ड जो business होते हैं उसमें रेशियो ऑफ प्रॉफिट बहुत हाई होता है। उसके अलावा फ्यूचर ग्रोथ पॉसिबिलिटीज़ क्या हैं, उस business की भविष्य में बढ़ने की क्या-क्या संभावनाएं हैं। जैसे मान लीजिए आप प्रिंटिंग इंडस्ट्री में आना चाहते हैं और आपको लगता है कि फ्लक्स के बोर्ड्स एंड होर्डिंग्स का काम शुरू करता हूँ, तो मैं आपको बता दूं अगले कुछ वर्षों में फ्लक्स जैसा business है वो बहुत ज़्यादा डाउन जाने वाला है और कई स्टेट्स में तो उसको बैन कर दिया जाने वाला है। जैसे प्लास्टिक से संबंधित अगर आप कोई business करना चाह रहे हैं तो आपको पता होना चाहिए गवर्नमेंट ऐसी पॉलिसीज लेकर आएगी कि आने वाले समय में प्लास्टिक को बैन कर दिया जाएगा। तो आपको देखना है कि फ्यूचर ग्रोथ पॉसिबिलिटीज़ क्या हैं, है ना। जैसे स्टेनलेस स्टील से संबंधित अगर आप business करते हैं तो फ्यूचर ग्रोथ पॉसिबिलिटीज़ अपार हैं, है ना। तो ये डिपेंड करता है कि फ्यूचर ग्रोथ पॉसिबिलिटीज़ क्या है, ये चीज़ें आपको अध्ययन करनी है। उसके बाद गेट नॉलेज और experience in the same industry. जिस इंडस्ट्री में आप काम करना चाहते हैं, देखिए दो तरह के लोग हैं, एक वो लोग जिन्होंने बहुत भरपूर उनके पास पैसा है, पैसा लगा देंगे, business चलेगा तो भी ठीक, नहीं चलेगा तो एक नया अनुभव हो जाएगा। लेकिन कई लोगों के पास पूंजी ना बहुत लिमिटेड है, अगर उन्होंने वो पूंजी कहीं लगा दी और वो डूब गई तो कहीं ना कहीं वो बहुत लंबे समय तक भी उससे उभर नहीं पाएंगे। इसीलिए ज़रूरी है सबसे पहले उस इंडस्ट्री में नॉलेज ग्रैब करें और एक्सपीरियंस लें। उसके लिए करना क्या है, आप जिस तरह की इंडस्ट्री में जाना चाहते हैं ना, उस तर, उसी तरह की इंडस्ट्री में आप जॉब ढूंढें। जब आप उसी तरह की इंडस्ट्री में जॉब ढूंढेंगे, जॉब करेंगे, business में अंदर घुसकर काम करेंगे तो आपकी नॉलेज भी बहुत बेहतर होगी और आपको बहुत सारे इफ एंड बट पता होंगे, प्रॉफिटेबिलिटी पता होगी, ग्रोथ पॉसिबिलिटीज़ पता होगी, कंपटीशन पता होगा, रेशियो ऑफ प्रॉफिट पता होगा, रिस्क कितना हो सकता है वो सब कुछ आपको पता होगा। या work as a part time job. मैंने आपको एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने बताया था गुजराती जो होते हैं ना वो business में बड़े तेज होते हैं। क्यों होते हैं? क्योंकि वो जिस इंडस्ट्री में काम करना चाहते हैं उसी इंडस्ट्री में वो अनुभव करते हैं, चाहे वो फुल टाइम जॉब करें या अपनी जॉब के साथ साथ पार्ट टाइम उसी इंडस्ट्री में काम करें, ताकि उनका अनुभव उस इंडस्ट्री में बढ़े, उसकी जानकारी बढ़े, उसका नॉलेज बढ़े और वो आसानी से उस इंडस्ट्री में एंटर कर सके। उसके बाद या आप उस इंडस्ट्री में थोड़ी सी नॉलेज करने के बाद, जानकारी लेने के बाद, पार्ट टाइम जॉब करने के बाद उसी इंडस्ट्री में एज ए फ्रीलांसर वर्क कर सकते हैं। जैसे हमारी इंडस्ट्री है मॉड्यूलर किचन इंडस्ट्री, तो मॉड्यूलर किचन इंडस्ट्री में बहुत सारे लोग एज ए फ्रीलांसर हमारे साथ काम करते हैं। उनके पास कहीं कोई प्रोजेक्ट है उसकी इन्फॉर्मेशन हमें देते हैं, हमारे साथ मिलकर काम करते हैं। तो एज ए फ्रीलांसर वर्क भी आप उस इंडस्ट्री में कर सकते हैं जिस इंडस्ट्री में आप जाना चाहते हैं। उसके बाद वर्क ऑन कमीशन बेसिस। ज़रूरी नहीं है कि उस इंडस्ट्री में जब आपको सारी नॉलेज हो जाए तब आप खुद का कैपिटल लगा के business शुरू करें। आज बहुत सारे लोग कमीशन बेसिस पर काम करते हैं। आपको ज़रूरत है केवल सेल्स को ग्रैब करने की और सेल्स ग्रैब करने के बाद वेंडर से मटेरियल सप्लाई लेने की। तो ये कमीशन पर भी हो सकता है या प्रॉफिट मेकिंग पर भी हो सकता है, दोनों में डिफरेंस है। कमीशन बेसिस पर मतलब होता है कि आप उसी कंपनी को रिप्रेजेंट करते हैं, उसी की इंफॉर्मेशन देते हैं, उसी की जानकारी देते हैं और उसी के बिहाफ पर डील करते हैं, पर आपको एक फिक्स परसेंटेज ऑफ कमीशन मिलता है। दूसरा मेथड जिसमें आप अपने बिहाफ पर ऑर्डर रिसीव करते हैं और बाद में वेंडर से सप्लाई लेते हैं। तो ये आपके ऊपर निर्भर करता है कि आप कमीशन बेसिस पर काम करते हैं या प्रॉफिट बेसिस पर। ठीक है, नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट बात है वो है start business with low investment. अब लो इन्वेस्टमेंट की जो डेफिनेशन है ना वो हर व्यक्ति के लिए अलग है। क्यों? क्योंकि हो सकता है कि एक करोड़ दो करोड़ आपके लिए हाई इन्वेस्टमेंट हो, किसी के लिए लो इन्वेस्टमेंट हो, या दस बीस लाख रुपए किसी के लिए लो इन्वेस्टमेंट हो, किसी के लिए हाई इन्वेस्टमेंट हो, या एक दो लाख रुपए भी किसी के लिए लो इन्वेस्टमेंट है और किसी के लिए हाई इन्वेस्टमेंट है। तो यहाँ जो डेफिनेशन है लो और हाई की, वो इस बात पर डिपेंड करती है आपकी कैपेबिलिटी कितनी है। तो आप एज अ ट्रेडर भी उस इंडस्ट्री में काम कर सकते हैं। ट्रेडर मतलब आप कोई मैन्युफैक्चरिंग नहीं कर रहे, आप मैन्युफैक्चरिंग नहीं कर रहे, आप क्या कर रहे हैं, आप उस इंडस्ट्री में ट्रेड कर रहे हैं, काम कर रहे हैं और वेंडर से मटेरियल को सप्लाई ले रहे हैं। दूसरा, एज अ एसोसिएट पार्टनर, आप उस इंडस्ट्री में जो ऑलरेडी मैन्युफैक्चरर हैं या सप्लायर हैं या ब्रांड हैं या कंपनीज हैं, आप उनके एसोसिएट पार्टनर बन के भी उनके साथ मिलकर काम कर सकते हैं। और आज हर कंपनी को ऐसे लोग चाहिए जो उनकी सेल्स को रिप्रेजेंट कर सकें, एज ए सेल्स रिप्रेजेंटेटिव उनके साथ काम कर सकें। तो एसोसिएट पार्टनर बन के भी आप काम कर सकते हैं। जैसे आपने देखा होगा जितने भी बड़े बड़े अपार्टमेंट्स, बड़े बड़े विलाज, फार्म हाउसेज, बंगलोज बनते हैं, वहाँ पर सारे के सारे लोग जो होते हैं ना वो वो नहीं होते जिन्होंने उनको डेवलप किया या जो सेल परचेज कर रहे हैं। बहुत सारे कमीशन एजेंट होते हैं जिन्होंने प्रॉपर्टी डीलर के रूप में अपना ऑफिस बनाया हुआ है और वो एज ए डीलर उनके ब्याह पर उनके से मिलकर डील करते हैं। तो वो कौन होते हैं? एसोसिएट पार्टनर, है ना। जैसे आम्रपाली ग्रुप का आप देखेंगे तो बहुत सारे प्रॉपर्टी डीलर्स के यहाँ उनके कैटलॉग और ब्रोशर्स मिलेंगे और वो उस प्रोडक्ट को सेल करते हैं। ठीक उस तरह से आप एसोसिएट पार्टनर के रूप में भी काम कर सकते हैं। जब आप उस business की पूरी नॉलेज ग्रैब कर लें, जब आपको उस इंडस्ट्री के बारे में बहुत कुछ पता लग जाए, तब आप लो इन्वेस्टमेंट के साथ business तो शुरू कर ही लेंगे, उसके बाद फोकस करें अपने business को ग्रो करने के लिए। और business कैसे ग्रो होगा? कहते हैं ना कि business को अगर बड़ा करना है तो सबसे पहले आपको सेल्स के वॉल्यूम को बड़ा करना होगा। दूसरा, एक बहुत बड़ी मिस्टेक business ओनर करता है, वो क्या करता है, पैसा कमाता है निकाल लेता है, पैसा कमाता है निकाल लेता है। लेकिन ये प्रॉब्लम उनके साथ रहती है जो स्मॉल स्केल लेवल पर रहते हैं और business को ग्रो नहीं करना चाहते हैं। करना सब व्यक्ति चाहते हैं पर तरीका नहीं पता होता करना कैसे है। सही business कब ग्रो होता है? जब आप business के पैसे को या प्रॉफिट को री इन्वेस्ट करते हैं। फॉर एग्जाम्पल, आपने business में एक लाख रुपया कमाया जो आपका नेट प्रॉफिट है, उस नेट प्रॉफिट में से आपको लगता है कि आपकी ज़रूरत बीस हज़ार में पूरी होती है, क्योंकि जॉब कर रहे थे तब भी तो आपको इतने पैसे मिल रहे थे, बीस हज़ार, पच्चीस हज़ार, तीस हज़ार, जो अमाउंट आप रखना चाहें वो अपने पास रख सकते हैं और बाकी का बचा हुआ अस्सी हज़ार री इन्वेस्ट करें अपने business में। फाइंड मोर वेंडर्स, और ज़्यादा वेंडर्स ढूंढें, क्योंकि देखिए जब आप इंडस्ट्री में नए होते हैं ना तो जो आपके सप्लायर हैं वो आपको महंगा मटेरियल देते हैं क्योंकि उनको पता होता है आप नहीं है। और जैसे जैसे आपकी नॉलेज बढ़ती है, जैसे जैसे आपकी परचेजिंग पावर बढ़ती है, क्योंकि आपके पास सेल ज़्यादा है, तो आपको बहुत सारे नए वेंडर्स मिलते हैं जो आपको पिछले वेंडर की अपेक्षा सस्ते रेट पर माल उपलब्ध कराने के लिए तैयार होते हैं। तो नए वेंडर फाइंड आउट करें। फाइंड मोर क्लाइंट्स। कहते हैं कि business में सबसे बड़ा किंग कौन होता है? Business में, इंडस्ट्री में किंग कौन बनता है? जिसके पास सबसे बड़ी सेल होती है। तो सबसे पहले अपने लिए ज़्यादा से ज़्यादा ग्राहक ढूंढने का प्रयास करें। जितने ज़्यादा ग्राहक होंगे उतनी सेल होगी, जितनी ज़्यादा सेल होगी उतनी बड़ी परचेजिंग पावर होगी, और जितनी बड़ी परचेजिंग पावर होगी उतना ज़्यादा बेस्ट रेट आपको वेंडर आपको देने के लिए तैयार होगा। इसीलिए बहुत ज़रूरी है फाइंड मोर क्लाइंट्स। अब बायर कैसे ढूंढते हैं, how to find out buyer, इससे रिलेटेड बहुत सारे वीडियोस मेरे इस चैनल पर दिए हुए हैं। उसके बाद increase your online and offline visibility. कहते हैं ना कि जो दिखता है वो बिकता है। तो आपको अपने business की, अपने ब्रांड की, अपने प्रोडक्ट की, अपनी सर्विसेज की विजिबिलिटी बढ़ानी है। कहाँ कहाँ? ऑनलाइन एंड ऑफलाइन। इससे रिलेटेड भी एक वीडियो मैंने दिया हुआ है कि ऑनलाइन प्रेजेंस कैसे बढ़ाएं, कैसे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के जरिए business जनरेट करें। और आपको भी पता होगा मेरी कंपनी मेटास ओवरसीज लिमिटेड, जितना भी business हम कर रहे हैं, जितने भी शोरूम्स बना रहे हैं, डीलर्स बना रहे हैं, एसोसिएट पार्टनर बना रहे हैं, वो सब ऑनलाइन प्रेजेंस की वजह से बना रहे हैं। इसके अलावा हम ऑफलाइन ब्रांडिंग भी करते हैं जिससे हमारे business की ग्रोथ हमें मिलती है। इसीलिए हमेशा फोकस करें कि आप ऑनलाइन एंड ऑफलाइन ब्रांडिंग के जरिए अपने प्रोडक्ट, अपनी सर्विस, अपने ब्रांड की विजिबिलिटी बढ़ाएं। कहते हैं जो दिखता है वही बिकता है, और जितना ज़्यादा दिखेगा उतने ज़्यादा ग्राहक आपको कॉन्टैक्ट करेंगे, जितना ज़्यादा ग्राहक कॉन्टैक्ट करेंगे उतना सेल्स वॉल्यूम बढ़ेगा।
तो फ्रेंड्स, ये वो तरीके हैं जिससे आप, अगर आपके पास business का idea नहीं है तो सबसे पहले business का idea एक्सप्लोर करें, सर्च करें, उसके बाद उस इंडस्ट्री में एक्सपीरियंस लें और एक्सपीरियंस लेने के बाद उस business को स्मॉल स्केल पर स्टार्ट करें और स्मॉल स्केल पर स्टार्ट करने के बाद उसको एक्सपेंशन की ओर लेकर जाएं और उसके बाद लार्ज नंबर ऑफ यूनिट कैसे बनानी है उससे रिलेटेड भी बहुत सारी वीडियोस आपको यहाँ पर मिल जाएंगी। कोई भी business से रिलेटेड इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं dr. amit maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।